हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को GSMP clinic and news channel के अंतर्गत लेप्रोसी यानी जिसे आप कुष्ठ रोग, सुनबहरी, हांसन डिजीज, कोढ़, कोढ़िया इत्यादि के नामों से जानते हैं। कुष्ठ रोग के लिए जो आप एमडीटी का दवा इस्तेमाल करते हैं, ये केवल कुष्ठ रोगियों के लिए खुश करने वाली दवा है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि एक जब लेप्रोसी आपको कुष्ठ रोग हो जाता है, काफ़ी आप परेशान जब हो जाते हैं, एक तो शुरू में आपको मालूम नहीं चलता है क्योंकि लक्षण आपको पता नहीं रहता है और कुष्ठ रोग के जगह पर न जाने कितने तरह के बीमारियों का इलाज चल जाता है और कुष्ठ रोग धीरे धीरे अंदर अंदर ही बढ़ते जाता है। उसके बाद यदि देर सवेर यदि आपको मालूम ही चल जाता है कि आपको कुष्ठ रोग हो गया है, तो आपको अगल बगल किसी न किसी से यह सलाह ज़रूर मिल जाता है कि एमडीटी जो दवा होता है ये कुष्ठ रोग के लिए बहुत सही है और इसे जड़ से ठीक हो जाता है। और आपको जब अस्पताल में भी जाते हैं, सरकारी अस्पताल में, तो यह आपको बताया जाता है कि एमडीटी का कोर्स कर लेने के बाद में आपका बीमारी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। बहुत कम अस्पताल में आपको यह बताया जाता है कि यह केवल रोकथाम करेगा, आगे नहीं बढ़ पाएगा। कोई कोई मरीज अपने दिमाग से ये क्वेश्चन करते हैं कि ये ठीक होगा कि नहीं होगा परफेक्ट तरह से, तब उनको कोई अच्छे डॉक्टर मिल जाते हैं तो जवाब ज़रूर दे देते हैं कि आपका बीमारी कंट्रोल में रहेगा, ठीक कभी नहीं होगा। कई मरीजों को ज़्यादा क्वेश्चन के जवाब आपको नहीं बताए जाते हैं और कई मरीज इसका प्रश्न भी नहीं करते हैं। बहुत सारे मरीज ऐसे ही दवा कुष्ठ रोग का लेना शुरू कर देते हैं, लेकिन जब उनका बीमारी ठीक नहीं होता है तो उनके दिमाग में तरह तरह का क्वेश्चन आने लगता है, तब जाके डॉक्टर से सवाल करते हैं गंभीरतापूर्वक, तब जवाब आता है कि ये बीमारी ठीक नहीं होगा। मेरे कहने का मतलब है एमडीटी जो है कुष्ठ रोग की दवा है, कुष्ठ रोगियों को ये खुश करने वाली दवा है, ताकि एक तो है कि फ्री में आपको आसानी से ये मिल जाता है, फ्री में मिलता है और एक साल तक आपको पैसे नहीं लगते हैं। जैसा कि एक मरीज ने बताया कि कई जो प्राइवेट और सरकारी अर्ध सरकारी पता नहीं कितने तरह का अस्पताल इसमें खुला है, पीपीपी मोड पर, तो पब्लिक प्राइवेट मोड पर भी आपको बहुत सारा चीज़ अस्पताल खुलने लगे हैं। तो उसमें बताया कि एक साल तक दवा का कोई खर्च आपसे नहीं लिया जाता है, लेकिन वही दवा आपको एक साल के बाद यदि लेनी है तो आपको फिर से पैसे देने पड़ते हैं। कई लोगों को एक साल का इलाज चल जाता है तो उसके बाद में भी ये बीमारी कुष्ठ रोग का कंप्लीट नहीं होता है, तो फिर बोलते हैं दो साल लीजिए। कई लोग दो साल, कोई तीन साल, कोई चार साल लेते हैं और उनके शरीर पर काफ़ी साइड इफेक्ट आने लगता है। साइड इफेक्ट आने लगता है जैसे कि शरीर में सूजन होना, दर्द होना, आंखों से कम दिखाई देना, तब उनको लगता है कि अंततः इस दवा को छोड़ना ही पड़ेगा, कोई उपाय नहीं है। ऐसे मरीज काफ़ी घूमते रहते हैं, चक्कर लगाते रहते हैं, करे तो क्या करे, जाए तो कहाँ जाए, किस डॉक्टर से दिखाए, बड़े से बड़े डॉक्टर से दिखा ले का। तो आपको मैं जानकारी के लिए बोल दूं कि कहीं पर भी जाइएगा तो कुष्ठ रोग के लिए एक साधारण अस्पताल में जाइए, चाहे बड़े अस्पताल में, आपको एमडीटी का ही दवा मिलेगा। मल्टी ड्रग थेरेपी इसलिए कहा जाता है कि कई दवाओं का मिश्रण रहता है, इसलिए ये मल्टी ड्रग थेरेपी है। सिंगल दवा इसमें काम नहीं करता है। ये खुश करने वाली दवा इसलिए है कि मरीज को लगता है कि चलिए एक तो फ्री में और दूसरा एक तो फ्री में है, और इसीलिए मरीज बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि फ्री में दवा मिल रहा है और एक साल खा लेंगे तो उनका बीमारी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। लेकिन जब एक साल छः महीना जब दवा का जब शुरू करते हैं सेवन, तो एक तो साइड इफेक्ट आने लगता है। जैसे कई मरीज, एक मरीज ने हमें बताया कि उन्हें एमडीटी दवा लेने के कारण उनको कई तरह पीलिया जॉन्डिस होने लगा, जॉन्डिस हो गया। कई लोगों का आँख में का ये जो रोशनी है, ये जो आँख का रोशनी है, ये धीरे धीरे कम होने लगता है, मोतियाबिंद भी हो जाता है। बहुत लोगों का आँख का पलक या तो गिरेगा नहीं या तो उठेगा नहीं। कुष्ठ रोग का जब लक्षण आने लगता है तो इसलिए हम क्यों कह रहे हैं कि एमडीटी कुष्ठ रोगियों को का ये खुश करने वाला दवा है, लेकिन हकीकत में है कि कई आप तो जैसा कि जानते ही होंगे, जब दवा यूज किए होंगे जब दवा यूज किए होंगे तो आपको मालूम होगा कि दवा जब लेते रहते हैं तो आराम रहता है, दवा छोड़ते ही प्रॉब्लम आने लगता है। तो फ्री के दवा जब आपको मिला, आप सोचे कि एक साल तक ठीक हो जाएगा, अंदर से बहुत खुशी हुई, आप खुशी के मारे झूम उठे कि फ्री में मिल रहा है उसे ठीक हो जाएगा। लेकिन जैसे ही आपको मालूम चलता है कि ये दवा का बहुत साइड इफेक्ट है और इसे जड़ से कभी ठीक नहीं होता है, केवल आराम लगता है, खुशी तुरंत निराशा में बदल जाता है। अब आपका दिमाग चटकने लगता है कि अब कहाँ जाए, कहाँ जाए, क्या करे, किससे मिले। अब मेरा वीडियो का फ़ायदा आपको मिलेगा। इसका समाधान है सिर्फ होम्योपैथिक दवा। होम्योपैथिक दवा लेने में किसी भी तरह का आपके शरीर पर साइड इफेक्ट नहीं होता है। यदि चमड़ा सुन हो गया है कुष्ठ रोग में, चमड़ा मोटा हो गया है और सुन होना, सुन होना एक सिंपल कलम से, कोई भी कलम उठा लीजिएगा शरीर में, और इतना आसान जांच करना दुनिया में किसी भी रोग का नहीं है। और ये जांच आप फ्री में कर सकते हैं, क्योंकि एक साधारण डॉक्टर से के पास से मिलिए या बड़े डॉक्टर के पास से, वो अपना कलम हला के ये हला कर ही सेंसेशन ही देखते हैं। कहीं पर भी आपका सेंसेशन देखा जा सकता है। यदि आपका जहाँ चमड़ा सुन हो गया है, कलर बदल गया है, चमड़ा मोटा हो गया है, पतला हो गया है, लाल हो गया है, काला हो गया है, और वहाँ पर ये पिन चुभोने से, पिन चुभोने से, कलम हलाने से, पिन अल्पिनी चिट्टी काटने से यदि आपको बिल्कुल समझ में नहीं आए, इसका मतलब है कि कुष्ठ रोग हो गया है। कुष्ठ रोग कोढ़िया विभिन्न तरह के नामों से जानते हैं। देहात में यदि उनको चमड़ा सुन हो गया है और उस वो बोल दे कि आपको कोढ़िया हो गया है, बिल्कुल गुस्सा से भर जाते हैं, हमको कोढ़िया हो गया है, तू कोढ़िया बोल रहा है। लेकिन जब दो चार पाँच दस जगह पर जाएंगे, सरकारी अस्पताल का चक्कर काटेंगे, दवाइयाँ खाएंगे, अब वहाँ के डॉक्टर जो बैठे हैं बोलेंगे कि आपको कुष्ठ रोग हो गया है, कोढ़िया हो गया है, तब आपको मालूम चलता है कि आपको वास्तव में लेप्रोसी का बीमारी हो चुका है। अगर एक मिनट में समाप्त करें तो कुष्ठ रोग का प्रधान लक्षण है हाथ पांव का उंगली धीरे धीरे टेढ़ा होते जाना, उंगली का पतला पड़ते जाना, नाखून धीरे धीरे काला होकर खराब होते जाना, गिर जाना, धीरे धीरे नाखून भी गिर सकता है। फोड़े फोड़े शरीर में आपको आ सकता है, फोड़े फोड़े चकते चकते आ सकते हैं शरीर में, झुनझुनी होता है। कहीं पर भी चोट थोड़ा सा लग जाए तो आपको बिजली की तरह झटका लगेगा। इसमें मुंह टेढ़ा हो सकता है, नाक टेढ़ा हो सकता है, नाक की हड्डियां भी गल सकती है। चलने के क्रम में पैर से चप्पल आपका निकल जाएगा और धूप में निकलने में आपको तरह तरह का दिक्कत होगा। आग के पास में बैठेंगे तो घाव हो जाएगा। यदि यहाँ पर सुन है चमड़ा कट फट जाए तो आपका घाव जल्दी ठीक नहीं होता है। लंबे समय तक आपने ट्रीटमेंट नहीं किया तो जहाँ पर सुन है चमड़ा वहाँ पर घाव निकल जाएंगे और जहाँ पर कुष्ठ रोग का मोटा चमड़ा हो गया है, जहाँ सुन हो गया है, वहाँ का केश झड़ जाएगा, पसीना निकलना बंद हो जाएगा। और झुनझुनी और सुई चुभना, सुई की तरह चुभते रहता है, सुई की तरह चुभते रहना भी कुष्ठ रोग का प्रधान लक्षण है। ये जागरूकता फैलाइए और ये कुष्ठ रोग का लक्षण यदि आप जान गए हैं और एमडीटी के दवा ले रहे हैं या लेने का सोच रहे हैं या एमडीटी लेने के बाद भी ठीक नहीं हुआ है, तो प्राथमिक उपचार के रूप में हाइड्रोकोटाइल एसीएटी का ये दवा से बीमारी कंट्रोल रहेगा। फिर एक बार सुनिएगा, बार बार आपको हम बताते हैं, इस दवा से केवल सिर्फ और सिर्फ केवल कंट्रोल रहेगा और ठीक करने के लिए कुष्ठ रोग को हल्के में न ले, खतरनाक और गंभीर बीमारी है, पूरा लक्षण बताकर आप ट्रीटमेंट लेंगे तभी जाके जड़ से ठीक होगा। इसमें खाने में महत्वपूर्ण बदलाव करनी चाहिए। कुष्ठ रोगियों का खान पान जो है फल फ्रूट से शुरू करनी चाहिए। काजू, किशमिश, संतरा, आंवला, ये सारे फल जो होते हैं सारे में थोड़ा विटामिन सी तो हर में पाया जाता है, लेकिन कुष्ठ रोगियों के लिए खास करके आंवला, संतरा ज़्यादा कारगर रहता है। इसमें ड्राई फ्रूट्स, काजू, किशमिश भी बहुत अच्छा काम करता है। ये बीमारी में किसी भी तरह का कोई परहेज नहीं करनी चाहिए। ये और शरीर कमज़ोर हो जाता है। जैसे कई लोग मछली नहीं खाते हैं, मीट नहीं खाते हैं, अंडा नहीं खाते हैं, ऐसा करना आपके लिए खतरनाक हो सकता है। हरा साग सब्जी आपको लेनी चाहिए और फल फ्रूट्स को तो आपको जीवन में आदत डाल लेनी चाहिए। कई मरीज कहते हैं, सर हम तो निर्धन हैं, गरीब हैं, हम फल नहीं खरीद सकते हैं। ऐसे मरीजों के लिए ऐसे मरीज जो गरीब है उनके लिए मेरा सलाह रहेगा कि आप कम से कम एक फल तो ज़रूर ले सकते हैं। एक संतरा ले लीजिए, एक सेब ले लीजिए, एक अनार ले लीजिए, आंवले भी थोड़ा सा ले लीजिए। किशमिश तो आप सौ रुपये का खरीदेंगे तो कितने दिन जाएगा, काजू खरीदेंगे वह दो ढाई सौ का तो बहुत दिन जाता है, इसलिए महंगा नहीं है। कई मरीजों को लगता है कि अपने अगर हम घर पर लाते हैं तो सारे परिवार के लोगों को खिलाना पड़ेगा, तो बिल्कुल कोई डरने की बात नहीं है। दो दो चार चार दाने यदि डेली आप खाते हैं, डेली का डेली, तो आपका ये बीमारी धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। फल फ्रूट्स के साथ खान पान में उचित बदलाव के साथ में यदि आप ट्रीटमेंट लेंगे, ज़रूर आपका ठीक होगा। ये एमडीटी तो केवल आपको खुश करने वाला ये दवा है कि फ्री में मिलता है और फ्री के चक्कर में आप अपना बहुमूल्य समय टाइम बर्बाद करते रहते हैं। कोई भी जानकारी परफेक्ट तरीके से लीजिए। क्या एमडीटी दवा लेने से आपको क्या-क्या फ़ायदा होगा, क्या-क्या नुकसान होगा। एमडीटी दवा लेने से आँख में आपका कंप्लेन आ सकता है, आँख का रोशनी कम होना, मोतिया बंद बनना, जॉन्डिस, पीलिया, लूज मोशन की शिकायत, चक्कर, उल्टी, घबराहट, रिएक्शन, तरह तरह का आपको साइड इफेक्ट होता है। इसका भी आपको भली भांति जानकारी ले लेनी चाहिए। यदि खुश करने वाले दवा से ठीक नहीं होता है तो होम्योपैथिक दवा ही बेस्ट है, क्योंकि हैनीमैन साहब ने प्रयोग करके देखा था कि जो बीमारी अंग्रेजी दवा से जड़ से ठीक नहीं होता है, होम्योपैथिक दवा से आसानी से ठीक हो जाता है। इसमें आपको साबुन, ये जो साबुन का आपको प्रयोग है पियर्स, ये पियर्स साबुन जो होता है ये चमड़े को सॉफ्ट करता है, मुलायम करता है। ये आपको इस तरह के देखकर इस टाइप का साबुन कहीं से भी ले सकते हैं, पियर्स हो या अन्य कोई ब्रांड के साबुन भी चलेगा। इसमें होम्योपैथिक आपको साबुन भी ये सब देखिए आता है, इस तरह से देख करके चेक करके बहुत ही बेहतरीन मेडिकेटेड होता है, जो कि आपके शरीर के लिए बहुत ही अच्छा है। और ये जो चालमोगरा का तेल है, चालमोगरा तुबरोक ऑयल कहीं पर भी मिलता है, चालमोगरा का तेल, तुबरोक ऑयल, चाल मोगरा, चाल मोगरा, तो ये दो सौ पचास रुपये का पचास एम एल पड़ता है। इसे हम लेने की सलाह नहीं देते हैं, बल्कि इसके बदले में मस्टर्ड ऑयल, करू तेल शुद्ध आँख के सामने पेराई करवा लीजिए, उसी को नहाने के पहले आपको लेनी चाहिए। बाजार में जो मिलता है उसकी शुद्धता की गारंटी नहीं है।
और इस बीमारी में यदि आप एमडीटी का दवा लेना नहीं चाहते हैं, साइड इफेक्ट कर रहा है और ये खुश करने वाली दवा से आप मुक्ति पाना चाहते हैं, तो इसके लिए यदि आप चाहते हैं कि आप कोई भी सलाह लेना चाहते हैं, किसी भी तरह का आपको परेशानी है, आप चाहते हैं उसको संपूर्ण डिस्कस करें, तो आप हमारा व्हाट्सएप नंबर पर अपना मैसेज कर सकते हैं। न, जो नहीं जानते किस तरह से आप सहायता लेंगे, तो एक नंबर है कि मोबाइल नंबर, व्हाट्सएप नंबर से संपर्क करनी चाहिए। संपर्क करने के बाद में आपकी सारी बात को बता दिया जाता है। तो आपको यदि व्हाट्सएप नंबर मेरा चाहिए तो व्हाट्सएप नंबर है nine eight zero one seven five seven five three three, यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ सत्तावन पाँच सौ तैंतीस पर राय ले सकते हैं। Nine eight zero one seven five seven five three three, nine eight zero one seven five seven five three three पर राय ले सकते हैं। कई मरीज बोलते हैं कि सर समझ में नहीं आता है कि क्या क्या मोबाइल नंबर बोल दीजिए, तो उन लोगों के लिए आप फिर से नोट कर सकते हैं nine eight zero one seven five seven five three three. या आप या आप इस पर नोट करके कोई भी समस्या का है समाधान जान सकते हैं। अपना आइए व्हाट्सएप पर हाई लिखिए। यदि आपको कोई भाषा है, यदि आप नेपाल से हैं, उड़ीसा से हैं, बंगाल से हैं, यदि कोई आपका भाषा हिंदी नहीं है, हम आपको हिंदी, इंग्लिश, भोजपुरी तीन भाषा, हमारे पास तीन भाषा में मैसेज कर सकते हैं, तीन भाषा में बात कर सकते हैं। यदि आपको यदि आप नेपाली या भाषा बोलना जानते हैं, बांग्ला जानते हैं, उड़ीसा में बोल रहे हैं और तमिलनाडु का कोई, तो आपको यदि आपको हिंदी बोलने नहीं आता है तो दूसरे से भी आप मैसेज करवा सकते हैं। एक एक ट्रांसलेट करने वाला आदमी को रख लीजिए और आपके बारे में वो बताएगा और डायरेक्ट हमसे अपना लक्षण लेकर ऑनलाइन ट्रीटमेंट ले सकते हैं। यदि आप बहुत ज़्यादा दूर हैं, यदि बहुत ज़्यादा आप दूर हैं, तभी भी आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। कुष्ठ रोगी घर बैठे सारा सलाह अपने मोबाइल पर जान सकते हैं।
ये मेरा कोई इसमें अपना मेरा मेहनत नहीं है, ये कुष्ठ रोगियों के आशीर्वाद के कारण ये चैनल बढ़ते जा रहा है और कुष्ठ रोगियों के चलते ही हम इतना मेहनत करने में सक्षम होते हैं। कुष्ठ रोगी अपने बल पर, अपने दम पर उस चैनल को चलवा रहे हैं। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि सरकारी अस्पताल में डॉक्टरों का सैलरी सरकार देती है, दवा का जो पैसा होता है वो सरकार देती है, भले ही वो दवा रोगी को फ्री में मिलता है। कुष्ठ रोगियों से पैसा लेने का, पैसा कमाने का मेरा कोई उद्देश्य नहीं रहता है, बल्कि उनका जो पैसा है उनके शोध रिसर्च में ही हम लगाने की कोशिश करते हैं, जो भी वो देते हैं। क्योंकि हम लोग प्राइवेट में काम करते हैं, आपके लिए दिन रात काम करते हैं, तो इसमें तो कोई सरकार हम लोगों को सहायता नहीं देती है, डॉक्टर का कोई सैलरी नहीं है, दवा का कोई सप्लाई नहीं है। हम लोगों को अपने मेहनत से और अपने पैसे से ही इसमें सब चीज़ आपको मेंटेन हम लोगों को करनी पड़ती है, जिसका कुछ शुल्क लेप्रोसी के मरीज को ही वहन करनी पड़ती है। तो कुष्ठ रोगी अब अपने से वो दम लगा रहे हैं, अपने से रिसर्च करवा रहे हैं, क्योंकि एमडीटी दवा लेते लेते वो थक चुके हैं, उनको रास्ता कोई नहीं दिखाई देता है और यूट्यूब में और गूगल पर सर्च करते रहते हैं, जिसमें मेरा वीडियो उनको मिलता है। सौ वीडियो देखते हैं, बहुत सारे वीडियो देखते हैं, उसमें बहुत सारे मरीजों को मेरा वीडियो पसंद आता है। और इसलिए कि कोई भी बात हम पूरे ईमानदारी के साथ, सच्चाई के साथ बताते हैं और पूरे प्रमाण के साथ बताते हैं। कई मरीज को ये अविश्वास रहता है कि बीमारी ठीक होगा कि नहीं होगा, तो जो जो मरीज ठीक हो गए हैं उनका हम टेलीफोन नंबर रख चुके हैं, रखते हैं, उनको हम बात करवा देते हैं, दे देते हैं। बहुत सारे लोग मदद भी करते हैं कि नहीं कुष्ठ रोग होम्योपैथिक दवा से ठीक होता है, तो लेप्रोसी के मरीज को विश्वास हो जाएगा कि बीमारी ठीक हो जाएगा। एक एक सबसे बड़ी चीज़ है कि लाइव में लाइव में कोई मरीज आना नहीं चाहता है। एक घटना तो बताए कंपनी में कि वो नहीं सर हमारे बारे में मत बताइएगा, नहीं तो कंपनी वाला निकाल देगा। एक एक लड़का जो अच्छा तेज तरह के था, लेप्रोसी के मरीज थे, आए थे बेचारे, थोड़ा सा उनको मालूम हो गया, वो कोचिंग में पढ़ाते थे कि स्कूल के कुछ जो एक स्कूल भी चलता था, कोचिंग भी चलता था, लेकिन मालूम चल गया कोचिंग सेंटर चलाने वाले मालिक को कि इसको लेप्रोसी के बीमारी हो गया है, तो हटा दिए।
तो इस ढंग के जो समस्या होती है उसके लिए ये लोगों के नज़रिया में थोड़ा परिवर्तन करनी चाहिए, इलाज के बारे में जानकारी रखनी चाहिए। और कई जगह पर तो अब कुष्ठ रोगी को माला पहनाया जा रहा है, माला माला पहनाया जा रहा है इसलिए ताकि लोग में जागरूकता आए कि कुष्ठ रोग ठीक हो जाता है। तो पहले तो कुछ भी दवा नहीं था तो रोगियों का हाथ पांव का उंगली ये गिर जाता था, सड़ने लगता था और पुराने पड़ने पर पिलुआ भी पड़ जाएगा। लेकिन अब सरकार के प्रयास से, सरकार के प्रयास से जो एमडीटी का दवा है, भले आपका बीमारी जड़ से ठीक नहीं होता है, लेकिन आपको रोकथाम कर देता है, आपको नुकसान बहुत ज़्यादा हो नहीं पाता है, यानी आपका बीमारी ज़रूर कंट्रोल कर देता है, लेकिन जड़ से ठीक नहीं होता है। तो सब दवा का कुछ साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें आपको एमडीटी दवा लिए हैं तो एक तो फ्री में देकर आपका कम से कम रोकथाम तो हो गया, रोकथाम हो गया। बाद में आप इसे संतुष्ट नहीं है एमडीटी से, यानी खुश करने वाली दवा से, तो आपके लिए एक दूसरा दरवाज़ा, एक दूसरा दरवाज़ा होम्योपैथी का दरवाज़ा, उसके रास्ते आएंगे, आपका बीमारी जरूर ठीक होगा। जो मूस होता है ना, रैट, वो कई ठो अपना, कई अपना बिल बना के रखता है। अगर एक बिल बना के रखेगा तो बचने की संभावना ही नहीं है। कई ऑप्शन को रखता है। अगर सांप पकड़ने उसे आ जाए तो दूसरे रास्ते से वो निकल जाएगा, दूसरे में छिप जाएगा। ठीक उसी तरह से आपके भी कुष्ठ रोगियों को भी कई रास्ते बनानी चाहिए। जैसे अंग्रेजी दवा से ठीक नहीं हुआ तो आप होम्योपैथिक दवा ले सकते हैं, इसमें किसी भी तरह का कोई परेशानी नहीं है। ये दवा लेने के बाद में आपका शरीर, चेहरा कोई भी काला भी नहीं होता है, बीमारी भी जड़ से ठीक होता है। तो खुश रखने वाले दवा एमडीटी से यदि आप संतुष्ट नहीं है तो आपके लिए दरवाज़ा खुला हुआ है। तो झुनझुनी, पैर से चप्पल निकलना, ये आम बात है। और इसमें जो शरीर होता है काफ़ी बूढ़े जैसा होने लगता है, बूढ़े जैसा आप होने लगेंगे और घाव जल्दी ठीक होने का नाम नहीं लेता है। अगर इस बीमारी को अगर सही समय पर उपचार नहीं कराते हैं तो हाथ पाँव का उंगली टेढ़ा हो सकता है, हाथ पाँव का उंगली झड़ सकता है। आज के खास वीडियो में इतना ही। मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। लेप्रोसी के मरीज के चलते ही मेरा ये चैनल देश और विदेश में देखा जाने लगा है और भारत के किसी राज्य में, किसी कोने में, गांव हो, देहात हो, शहर हो, कहीं से भी हमारी सेवा आप ले सकते हैं।
बहुमूल्य अपना समय निकालकर वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।